Assalamu alaikum viewers, this is Ahiba और आज हम division perform करेंगे long division of polynomials यह वाले polynomials है जिनके variable के powers positive हों. Division जो है polynomials की काफी मज़े की होती है जिसमें 3 steps होते हैं number 1, divide then multiply and third subtract, that's it तो पहले हम बच्चों वाले तरीके से सीखते हैं, जिसे पहली बार सीखते हैं आहिस्ता आहिस्ता से, फिर मैं आपको जो है जब practice हो जाती है, कैसे करते हैं, वो बताऊंगे इंशाल्ला, so शुरू करते हैं first step हमारा division first term लेंगे dividend का, that is x cube diviser का first term लेंगे that is x, दोनों के divide करेंगे divide में जो है power minus होते हैं 3 minus, यहाँ पर 1 है तो 2 बचेगा, that means x square यह रखेंगे यहाँ पर, जो हमारा answer निकलने वाला है, x square अब second step है multiplication जो हम diviser लेंगे x minus 2 उसको यह multiply करेंगे, जो हमारा answer निकला था x square और x हो जाएगा, x cube power add होंगे, multiplication में x square और minus 2 होंगे minus 2 x square यहाँ पर रखेंगे, powers आपको match करने है cube वाले, cube के साथ cube के नीचे, और square वाले, square के नीचे अब आप third step करेंगे that is subtraction subtraction जो है इस तरह से subtract होगा ठीक है, नीचे वाला तो यह sign change कर लेगा ठीक है, minus plus हो जाएगा, minus यहाँ पर positive है, और यह negative हो जाएगी positive, ठीक है और plus minus यह कड़गा और plus minus minus 10 में से टूगे तो at x square negative 8 हो जागा क्योंकि 10 जो है बड़ा है, बड़े का राज चलता है plus 31 x उता के देंगा और minus 30 अब वही step दोराएंगे इसका फर्स ट्रम ले तारस minus 8 x square और इसका फर्स ट्रम ले x यह बार बार आएगा square में से यह निकालें बागी बचा सिर्फ x और minus 8 वही दे दे अब इसे रखें यहाँ पर minus 8 x जो के हमारा answer निकलने वाला है अब जो है multiply करें x minus 2 के साथ minus 8 x square हो जाएगा और minus minus plus towards us 16 x ठीक है minus 8 x square plus 16 x अब आप simply signs change कर ले minus का कर ले plus और plus का कर ले minus यह कड़ गया plus minus minus 15 x positive 15 x आएगा minus 30 अब आप वही step करेंगे अब यहाँ पर plus 15 लिखें ठीक है बीच में आएगा plus और x minus 2 15 x minus 30 15 to the 30 यहाँ पर रखते हैं आप यह माइनस और यह प्लस यह माइनस और यह प्लस अब नेक्स क्विस्ट इसे करते हैं जैसे हमारी प्रैक्टिस हो जाती है तो कैसे करना होता है ठीक है सिंप्ली आप माइन में करेंगे जो भी रखक यहाँ पर किया था ना हमने तो 6 x पावर फॉर को डिवाइड के 2 x स्क्वेर से तो 2 3 टाइमस आएगा और पावर फॉर में से 2 गया तो बाकी बच्वेर एक्स स्क्वेर अब यह हमारा आगया अंसर इसको अब मुल्टिप्ला आड जाएगा यहां पर माइनस यहां पर अब साइन्स चेंज करें यह कट गया और यहां पर बचा माइनस 6x स्क्वेर और प्लस 24 टार के देदें अगैंस सेम माइनस 3 टाइमस x एकस में कट गया x square x square में कट गया, सिर्फ 3 अब multiply करें, 3 2's are 6 minus plus minus x square minus plus sorry, minus minus plus 3 8's are 24 ये minus, ये plus और ये कट करें और ये 0 remainder that means this is our answer 3 x square minus 3 quotient ये dividend, ये divisor और ये quotient अब एक question हम remainder वाला करके देखते हैं जब remainder बचता है तो आप answer कैसे लिखेंगे simply divide करें, हो जाएगा 6 x अब इसको इन दोने से multiply करें 6 x cube और 6 2's are 12, x आ रहा है यहाँ पर x square है तो हम यहाँ पर रखेंगे ठीक है, base आपको ज़रूर देखना है otherwise problem हो जाएगे ये subtract नहीं हो पाएगा तो signs change करें यहाँ पर plus 12 है तो minus हो जाएगा, यह कड़ गया अब आपको पहले कौन सा रखना है ये वाला ये वाला ये वाला रखना होगा जो greater power है वो ही आपको पहले रखना है otherwise यह solve नहीं होगा तो minus plus minus 8 x negative आएगा plus 20 अब आप simply बेसे करें plus 13 बचा और 13 x square plus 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 26 यहाँ पर आएगा और साइंस चेंज कर गया minus 8 x minus 6 बचाँ बचाँ तो एंसर यह नहीं होगा एंसर इस तरह से लिखना है आपको 6 x plus 13 और यहाँ पर अगर इसकी जो साइन है negative है तो यहाँ पर negative लिखे अगर कोई साइन यहाँ पर नहीं हो तो यहाँ पर प्लस रिखेगा 8 x minus 6 over x square plus 2 यह जो डिवाइजर है यहाँ पर रखेंगे और इस तरह से आपको एंसर लिखना होगा I hope you liked it अजय कोई साइन पर आपको आपको 8 x